खबर पलवल से है, नंबरदार समेत पांच पर मामला दर्ज। पलवल की एक महिला ने जाली मृत्यु प्रमाण पत्र और अन्य जाली डॉक्यूमेंट के आधार पर लाखों रुपए की जमीन पर कब्जा कर लिया। नंबरदार और अन्य अधिकारियों से भी जाली प्रमाण पत्र पर साइन ले लिया। जब मामला संज्ञान में आया तो तस्दीक हुई और असली मालिक के द्वारा एफआईआर दर्ज कराई गई। मामले को एसपी के द्वारा जांच में लेकर पुलिस द्वारा कार्रवाई को अंजाम दिया गया। जानकारी देते हुए बताया गया कि विवेक राजपूत के नाम से गदपुरी में 160 गज के दो प्लॉट हैं। उनकी मृत्यु के बाद ये सारी घटना को अंजाम दिया गया। मिंडकोला गांव में खाद की कालाबाजारी करने के आरोप में पुलिस ने दुकानदार के खिलाफ किया केस दर्ज। हथीन थाना पुलिस ने उपमंडल कृषि अधिकारी कुलदीप सिंह की शिकायत पर दुकान मालिक के खिलाफ केस दर्ज किया। जानकारी देते हुए बताया गया कि सीएम फ्लाइंग के छापे के दौरान इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। होडल गांव भूपगढ़ में जमीनी विवाद को लेकर एक परिवार के आधा दर्जन लोग हुए घायल। घायलों को उपमंडल नागरिक अस्पताल में भेजा गया। सगे भाई के साथ झगड़ा हुआ। जमीनी विवाद को लेकर सोमवार को देर साय कहासुनी हुई, जिसको लेकर मामला काफी हद तक बढ़ गया। दूसरे पक्ष के लोगों ने लाठी डंडों से दूसरे पक्ष के सगे भाइयों पर लाठी डंडों से बरसात की, जिसके बाद घायल हो गए। उसके बाद उन्हें जिला अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया। थाना पुलिस ने होडल शहर में कोविड 19 के नियमों का उल्लंघन करने के आरोप में 400 लोगों से वसूला करीब दो लाख रुपए। पुलिस प्रशासन कोरोना संबंधी नियमों को लेकर बहुत ही चुस्त दिखाई दे रहा है। लोगों की भीड़ इकट्ठा ना हो, लोगों की सेहत बरकरार रहे, इसको लेकर प्रशासन ने कड़े कदम उठाए हैं। जो भी व्यक्ति कोरोना नियमों के दौरान दी गई गाइडलाइनों का उल्लंघन करता हुआ पाया गया। बहीन जिले में निराश्रित बच्चों को दी जा रही प्रति माह एक हजार छह सौ रुपये की वित्तीय सहायता डीसी ने जानकारी दी। जिला उपायुक्त कृष्ण कुमार ने जानकारी देते हुए बताया गया कि निराश्रित बच्चों के लिए प्रति माह सोलह सौ रुपये की वित्तीय सहायता गवर्नमेंट की तरफ से प्रोवाइड कराई जा रही है। गांव पिरथला के ग्रामीणों ने नशा तस्करों के खिलाफ कार्रवाई करने को लेकर एसपी के नाम ज्ञापन सौंपा। उनका कहना है कि आजकल का जो युवा है नशे का इतना आदी हो चुका है कि मामला बहुत ज्यादा हद तक बढ़ गया है, जिसको देखकर पुलिस को उचित कार्रवाई करनी चाहिए। मामले को संज्ञान में लेकर जानकारी दी गई है। पलवल में आगरा चौक निवासी कर्ज से परेशान होकर युवक ने इंडसइंड बैंक में खाया जहर, पुलिस ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया। जानकारी के मुताबिक इंडसइंड बैंक के रिकवरी मैनेजर की ज्यादती से परेशान होकर शकील नाम के व्यक्ति ने ऐसा किया। जानकारी देते हुए बताया गया कि शकील नाम के युवक ने इंडसइंड बैंक से लोन लिया था और लोन चुकाने में देरी होने के कारण रिकवरी मैनेजर के द्वारा प्रताड़ित करने के आरोप लगाते हुए उन्होंने बैंक में जाके जहर खाने की कोशिश की। इलाज के लिए उसे जिला नागरिक अस्पताल में भर्ती कराया गया।